Hello guys and welcome to my YouTube channel Technical Uttar Pradesh. दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज की वीडियो में फाइनली मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने realme c35 के फ़ोन में back button को चेंज कैसे करेंगे। जो नेविगेशन बटन नीचे की होती है इसको आप लोग चेंज करना चाहते हैं, चेंज कैसे करेंगे, और side back button लगाना चाहते हैं तो कैसे लगाएंगे। सबसे पहले सेटिंग ओपन करके नीचे आइए। यहाँ पे आप लोगों को दिखा देना चाहता हूँ। पहले मैं यहाँ पे realme c35 phone है, पूरा आप लोग क्लियर दे सकते हैं। और आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे सिस्टम का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, शुरू से जब ओपन करेंगे यहाँ पे सिस्टम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है नीचे की तरफ। यहाँ आप देख सकते हैं सिस्टम का ऑप्शन है, आपके भी फ़ोन में होगा, उस पर आप लोग क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे navigation bar का ऑप्शन दिखाई देगा। अगर नहीं दिखाई देगा तो भी मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कैसे करना है। अगर दिखाई दे रहा है navigation bar का ऑप्शन तो यहाँ पे आप लोग इस तरीके से navigation bar जो भी स्टाइल चाहिए आपको यहाँ से चूज कर सकते हैं। देख सकते हैं मैं क्लिक कर रहा हूँ और हमारे फ़ोन में यहाँ पे चेंज हो रहा है नीचे की तरफ। और यहाँ पे अगर ये ऑप्शन navigation bar वाला नहीं दिखाई दे रहा है तो उसके लिए आप लोगों को यहाँ पे ऊपर पे दूसरे नंबर पे ऊपर से गेचर का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सबसे ऊपर सिस्टम नेविगेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। और यहाँ पे थ्री बटन नेविगेशन है तो यहाँ पे देख सकते हैं गेचर नेविगेशन है। इस पर जब आपका क्लिक रहेगा तब आपके फ़ोन में यहाँ से side back button कर सकते हैं और यहाँ पे navigation बटन शो नहीं होगा। यहाँ आप देख सकते हैं हम लोग साइड से बैक कर रहे हैं तो हम लोग आ जा रहे हैं बैक। इस तरीके से side back button लगा सकते हैं। और जो अब यहाँ पे आपके फ़ोन में जो navigation bar का ऑप्शन जो था शो हो रहा था आपके सेटिंग में, अब वहाँ पे जाएंगे आप लोग नहीं शो होगा। चलिए मैं आपको करके दिखा देता हूँ। यहाँ आप देख सकते हैं कहीं भी नहीं शो हो रहा है, लेकिन जब गेचर पर आप लोग क्लिक करके थ्री बटन नेविगेशन सेट कर देंगे तब आपको navigation bar का ऑप्शन मिल जाएगा और उसको आप लोग चेंज कर पाएंगे। दोस्तों अगर आपको यहाँ पर देख सकते हैं वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।